नमस्कार दर्शकों, Dharmik Chamatkar में आप सभी का स्वागत है। ऐसी कौन सी घटना है जिस घटना ने गुरु नानक को बना दिया था संत? कार्तिक पूर्णिमा के दिन रावी नदी के किनारे स्थित तलवंडी नामक गांव में एक क्षत्रिय कुल में जन्मे नानक का विवाह बटाला की रहने वाली एक लड़की सुलखनी से हुआ। उनकी पत्नी सुलखनी के पिता का नाम मूला था। 28 वर्ष की आयु में नानक जी का पुत्र हुआ, जिसका नाम श्री चंद्र रखा गया। वहीं 31 वर्ष की आयु में नानक जी के दूसरे बेटे लक्ष्मीदास अथवा लक्ष्मी चंद्र पैदा हुए। शुरुआत में गुरु नानक के पिता उन्हें कृषि व्यापार में शामिल करना चाहते थे, लेकिन उनके सारे प्रयास असफल रहे। एक बार नानक जी ने घोड़े के व्यापार से मिले पैसों को साधु सेवा में लगा दिया। जब उनके पिता ने इस बारे में पूछा तो नानक जी ने जवाब दिया कि यह सच्चा व्यापार है। बाद में पिता ने नानक जी को उनके बहनोई जयराम के पास सुल्तानपुर भेज दिया। बहनोई के प्रयासों से नानक जी को सुल्तानपुर के गवर्नर दौलत खां के यहाँ काम पर रख लिया गया। नानक जी बेहद ईमानदारी से काम करते थे, इस कारण जनता के साथ शासक दौलत खां भी नानक जी से बेहद खुश रहते। हालांकि नानक में जनसेवा की भावना हमेशा रही। वह जो भी आय अर्जित करते उसका एक बड़ा हिस्सा गरीबों और साधुओं को दान कर देते। कभी-कभी तो पूरी रात परमात्मा के भजन में लीन रहते। बाद में मर्दाना से उनकी मुलाकात हुई, जो गुरु नानक जी के सेवक बन गए और आखिरी समय तक उनके साथ रहे। रोजाना सुबह गुरु नानक देव जी बई नदी में स्नान के लिए जाया करते थे। कहा जाता है कि एक रोज जब स्नान के बाद वह जंगल में गए तो एकाएक वन में अंतर्ध्यान हो गए। मान्यता है कि वहाँ उनका परमात्मा से साक्षात्कार हुआ। इसके बाद उनके जीवन में बदलाव आया। अपने परिवार की जिम्मेदारी ससुर मूला को सौंपकर गुरु नानक जी धर्म के प्रचार के मार्ग पर चल दिए और एक संत बन गए। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल Dharmik Chamatkar को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।